नमस्कार, मेरा नाम है काजल और आज मैं आपके सामने फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी चिल भाजी के बारे में। चिल भाजी क्या होती है, चिल भाजी खाने के क्या फ़ायदे हैं, चिल भाजी का क्या क्या चीज़ें बनती है, वो सब इस वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम चील भाजी के नाम जानेंगे और चिल भाजी कैसी दिखती है, उसको कौन से राज्य में या कौन सी भाषा में क्या कहा जाता है। तो चील भाजी आसानी से गांव और शहर में मिल जाती है, शहर में मार्केट में काफ़ी मिल जाती है। और चील भाजी वैसे महाराष्ट्र में, मैं विदर्भ से हूँ तो यहाँ पर उसे चील भाजी कहा जाता है। तो हम ये भी जानेंगे कि महाराष्ट्र में मराठवाड़ा में क्या नाम से जाना जाता है, कोंकण में क्या नाम से जाना जाता है और बाकी जो राज्य है उसमें भी उसे क्या नाम से जानते हैं। और मैं आज आपको ये भी बताऊंगी कि चील भाजी कैसे दिखती है और उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, हमें उसका जूस पीने पीते हैं तो जूस क्यों फ़ायदा है और बाकी सब्जी में भी खाने से क्या फ़ायदा है। तो आज मैं आपको ये सब इस वीडियो में बताऊंगी। तो चलो चलते चील भाजी की ओर। तो ये हमारा आ, खेत है, मतलब खेत नहीं, हमारे घर के पीछे जो बाड़ी बोलते हैं वो है। तो यहाँ पे हम भाजी भाजी भी लगाए हैं और जो भी सब्जी है, जो घरेलू सब्जी है वो लगाएंगे, वो लगाए हैं। तो मैं आपको एक एक चीज़ के बारे में वीडियो बना के बताऊंगी कि क्या क्या चीज़ के क्या क्या फ़ायदे। तो आज सबसे पहले हम जानेंगे चील भाजी। तो देख सकते हैं ये चील भाजी का पौधा है, ये ऐसे होता है। तो ये जो है अभी कवला है, तो इसकी ऐसे में इसकी सब्ज़ी बनाई जाती है। तो इसका जूस कहा जाता है कि चील भाजी का जो जूस होता है वो महिलाओं के लिए रामबाण है और कहा जाता है कि दस बीमारी भी ये ख़त्म करती है। तो ये चील भाजी हमारे लिए महिलाओं के लिए रामबाण तो है, लेकिन हम ये जानेंगे आखिर क्यों इसे रामबाण कहा गया, आखिर ये इसे क्यों महिलाओं का रामबाण कहा गया है। तो और दूसरी बात हम ये भी जानेंगे कि इसका जो जूस है उसको पीने के क्या फ़ायदे हैं, ऐसी कौन सी बीमारी, दस बीमारी है जो हम जो ये चील भाजी से चले जाती है। तो देख सकते हैं ये चील भाजी आ, वैसे चील भाजी आसानी से गांव में तो मिल ही जाती है, पर आसानी से शहर में भी मार्केट में मिल जाती है। तो ये देख सकते हैं ये चिल भाजी का पौधा है, इस टाइप का ये होता है, थोड़े फैलने वाली होती है। तो ये चिल भाजी ऐसे दिखती है। ये भी चिल भाजी, लेकिन ये क्या हो गया, ये फूला गया, तो इसकी सब्जी उतनी टेस्टी नहीं लगती, तो हम इसको यूज़ नहीं करते ये, क्योंकि बड़ा हो गया, फूल आ गया। लेकिन जैसे ये देखेंगे तो ये अभी ठीक ठाक है, तो हम ऐसे भाजी की सब्जी बनाएंगे, सब्जी बोलो या जूस बोलो, जो भी हम ऐसे भाजी का यूज़ करेंगे।
तो चलिए आज हम जानते हैं चील भाजी के बारे में। तो इसे मैंने कहा था कि अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो महाराष्ट्र और गुजरात में इसे चील के नाम से जाना चाहता है। तो हम इसे चील भाजी कहते हैं और इसका दूसरा नाम है बथुआ। तो आपने बथुआ नाम तो सुने ही होंगे, तो शायद आपको याद आ रहा होगा कि हाँ बथुआ भाजी हमने देखे है। तो इसका दूसरा नाम है बथुआ। चील भाजी के पत्तों में विटामिन ए की सर्वाधिक मात्रा होती है। चिल भाजी एक वनस्पति है और यह औषधीय गुणों से भरपूर है। यह एक ऐसी वनस्पति है जिससे लोग अपरिचित है, इसलिए आज मैं इस भाजी या इस पत्ती आपके सामने लाई हूँ ताकि यह वनस्पति के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोग परिचित हो। सर्दियों में इसका सेवन करने से कई बीमारियों को दूर करता है। चिल के पराठे और रायता तो लोग अधिकतर खाते हैं। इसकी पत्तियों में सुगंधित तेल, पोटाश तथा एल्यूमिनियम पाया जाता है, सॉरी एल्यूमिनाइट पाया जाता है। दोष कर्म की दृष्टि से यह त्रिदोष, वात, पित्त, कफ को शांत करने वाला है। यह वनस्पति खाने से भूख बढ़ाने वाला, पित्ताशक, मलमूत्र को साफ और शुद्ध करने में मदद करता है। यह आँखों के लिए उपयोगी तथा पेट के कीड़ों का नाश करने वाला वनस्पति है। यह वनस्पति भोजन में रुचि बढ़ाने वाला, पेट की कब्ज मिटाने वाला और स्वर गले की मधुर बनाने वाला है। इस वनस्पति के सेवन करने से वात, पित्त, कफ के प्रकोप का नाश होता है, प्र, सॉरी प्रकोप का नाश होता है और बल बुद्धि बढ़ाती है। इस वनस्पति को टीबी की खांसी में इसकी बादाम के तेल में पकाकर खाने से लो लाभ होता है। नियमित कब्ज वालों को इसके पत्ते पानी में उबालकर इसमें शक्कर मिलाकर पीने से बहुत लाभ होता है। चिल वनस्पति लीवर के विकारों को मिटाकर पाचन शक्ति बढ़ाकर रक्त बढ़ाता है। अगर किसी को पीलिया हो जाए तो छः ग्राम चिल के पत, पत्तों बीज सवेरे शाम पानी के साथ खाने से लाभ होता है। चिल के बीजों को सिल पर पीसकर लेप की तरह लगाने से शरीर का मैल साफ होता है, चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं। इस इसका रस जरा सा नमक मिलाकर दो दो चम्मच दिन में दो बार पिलाने से पेट की कीड़ों से छुटकारा मिलता है। इसका सब्जी खाने से बवासीर में लाभ होता है। चील भाजी के काढ़े से रंगीन तथा रेशमी कपड़े धोने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं और रंग सुरक्षित रहते हैं। तो इस तरह चील भाजी या बथुआ के इस वनस्पति के बहुत सारे लाभ हैं। तो आज हम, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी और मेरा ये जो इन्फॉर्मेशन मैं जो दे रही हूँ, जो वीडियो है आपको अगर अच्छा लगा तो कृपया मुझे लाइक करें और कमेंट करके कमेंट बॉक्स में भी बताएँ और सब्सक्राइब करें। अगर ऐसे ही जानकारी आपको नए नए चीज़ों के बारे में चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल से जुड़े रहें। नमस्कार।